लेकिन मैं इस सभा से जानना चाहूंगा, आप लोग आवाज दीजिए कि हमारे बुजुर्गों को पेंशन मिलता है। अभी पचास साठ हजार और नियुक्तियां निकलने जा रही हैं, वहां हमारे आने वाले नौजवान अपना किस्मत आजमाएंगे। आप कोई राशन का दुकान, चाय का दुकान, सैलून, ब्यूटी पार्लर, सिलाई दुकान, चप्पल का दुकान, लोहा बढ़ई का दुकान, कोई भी चीज तरीके का व्यापार करना चाहते हैं, उसमें जो आपके पास पूंजी की आवश्यकता है, आपके पास अगर पूंजी नहीं है, आप सरकार के पास आवेदन दीजिए, वो पूंजी सरकार आपको देने का काम करेगी। लेकिन इतना आवेदन पड़ा कि हम लोग का पैसा ही घट गया। हम लोगों को कि हाँ धान क्रय होता है, लेकिन धान का मिलिंग नहीं होता था। इस बार हम लोगों ने बड़ी संख्या में राइस मिल लगाने का स्वीकृति प्रदान किया है। जो थोड़ा संभ्रांत है, जो थोड़ा पढ़ा लिखा है, राइस मिल चला सकता है, आप लोग राइस मिल का भी आवेदन सरकार को दीजिए। राइस मिल सिर्फ आर्थिक रूप से ही नहीं, बल्कि राइस मिल लगाने के लिए जमीन भी उपलब्ध कराने का काम करेगी।
यकीनन हम कह सकते हैं कि सवार हो जाए जब जुनून, सवार हो जाए जब जुनून सर पे कुछ पाने का, रह जाएगा क्या दुनिया में जो हाथ नहीं आने का। और इन्हीं जोरदार तालियों के बीच और इन्हीं जोरदार खुशियों के बीच हम माननीय मुख्यमंत्री जी को अब सादर आमंत्रित करते हैं आज के इस अवसर पर आपके आशीर्वचनों के लिए। जोरदार तालियों के साथ स्वागत करें।
इसलिए साथी, कई चीजें पढ़े लिखे नौजवानों के लिए हम लोगों ने कई योजना, कई वैकेंसी के माध्यम से, जेपीएससी के माध्यम से दो ढाई सौ लोगों की शिक्षक, कई हजार शिक्षकों की नियुक्ति की, कई संवर्ग में नियुक्तियां की। अभी पचास साठ हजार और नियुक्तियां निकलने जा रही हैं। वहां हमारे आने वाले नौजवान अपना किस्मत आजमाएंगे। लेकिन जो कम पढ़े लिखे हैं, जो नहीं पढ़े लिखे हैं, उसके लिए भी मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना लेके हम आए हैं। उसके माध्यम से महिला हो, पुरुष हो, आपको कोई स्वरोजगार करना है, कोई काम करना है, खेती बाड़ी से लेकर के आप कोई राशन का दुकान, चाय का दुकान, सैलून, ब्यूटी पार्लर, सिलाई दुकान, चप्पल का दुकान, लोहा बढ़ई का दुकान, कोई भी चीज तरीके का व्यापार करना चाहते हैं, उसमें जो आपके पास पूंजी की आवश्यकता है, आपके पास अगर पूंजी नहीं है, आप सरकार के पास आवेदन दीजिए, वो पूंजी सरकार आपको देने का काम करेगी।
अभी शुरू शुरू में जब हम लोगों ने इसको चालू किया, बहुत सारे आवेदन आए। पहले तो पता चल लगा कि लोग शायद इसका, इस योजना को पसंद नहीं करेंगे, लेकिन इतना आवेदन पड़ा कि हम लोग का पैसा ही घट गया। लेकिन इस बार आप लोगों की इस रुझान को देखकर मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना में हम लोगों ने अतिरिक्त पैसा डाल दिया है, इसलिए आप लोग इस बार आवेदन दें। गाड़ी खरीदना हो, ट्रैक्टर खरीदना हो, और भी किसी भी तरीके का, बैंक के पास जाइएगा, आपको बैंक लोन नहीं देगा, क्योंकि वो आप उसके बदले में आपको कुछ ना कुछ बंधक देना पड़ेगा, लेकिन बंधक वो आपका जमीन नहीं ले सकता, तो आप बंधक दीजिएगा क्या? तो इन योजनाओं में आपको कोई बंधक देने का जरूरत नहीं। इसलिए आप आइए, आप स्वरोजगार पैदा कीजिए, खुद भी रोजगार पाइए, औरों को भी रोजगार दीजिए। नौकरी वाले नौकरी की तरफ जाएंगे, काम करने वाले काम की तरफ जाएंगे। हर कोई काम नहीं करेगा, हर आदमी का एक अपना रास्ता बना हुआ है। ये अन्नदाता जिसको हम किसान कहते हैं, जिसको लोग कभी भारत किसानों का देश है, आज इन किसानों को खत्म करने की एक बड़ी योजना चल रही थी, अभी भी चल रही है। अगर वो किसान मर गया तो हम सब भूखे मर जाएंगे। इसलिए किसान को भी मजबूत करने का हमारा लक्ष्य है, ताकि हम लोग भूखा ना मरे। हम लोगों के यहाँ धान क्रय होता है, लेकिन धान का मिलिंग नहीं होता था। इस बार हम लोगों ने बड़ी संख्या में राइस मिल लगाने का स्वीकृति प्रदान किया है, ताकि हम लोग धान क्रय अधिक से अधिक कर पाए और उन मिलों के माध्यम से अनाज निकाल करके गरीबों के बीच में बांट सके। तो आप सब लोग इसमें भी जा सकते हैं। जो थोड़ा संभ्रांत है, जो थोड़ा पढ़ा लिखा है, राइस मिल चला सकता है, आप लोग राइस मिल का भी आवेदन सरकार को दीजिए। राइस मिल सिर्फ आर्थिक रूप से ही नहीं, बल्कि राइस मिल लगाने के लिए जमीन भी उपलब्ध कराने का काम करेगी। तो इसलिए साथी, बहुत सारा बात है, मौसम भी आज खराब है। पहले तो हम सोचे आ पाएंगे कि नहीं पाएंगे, बहुत बादल चारों तरफ घिरा हुआ है। अभी हम लोग एक और दो कार्यक्रम में जाएंगे, इसीलिए हम और नहीं बात करते हुए इन्हीं बातों के साथ सब अपनी बातों को समाप्त करेंगे। लेकिन मैं इस सभा से जानना चाहूंगा, आप लोग आवाज दीजिए कि हमारे बुजुर्गों को पेंशन मिलता है? आवाज कम है। पेंशन मिलता है? हमारे महिलाओं को पेंशन मिलता है? हमारी बच्चियों को सावित्री बाई फूले का योजना मिलता है? वह बच्चियों का आवाज बहुत, और हमारे विपक्ष लोग बोलता है कि ये सब काम बेकार है, कोई काम नहीं होता है। खैर, देखने का अपना अपना नजरिया है। हम जिस चश्मा से देख रहे हैं, यहां पर इस मैदान में खचाखच लोग भरे पड़े हैं, आट नहीं रहे, लेकिन लगता है वो लोग शीशा का चश्मा नहीं, टीन का चश्मा पहनता है, इसीलिए उन लोगों को नहीं दिखता है। खैर, जिसको कोई देखना है देखे। थोड़ा सा इसमें आप लोग को समझना पड़ेगा। बहुत जल्द अब चुनावी समर की तैयारी होगी और बड़े लोग हम लोग के गांव और आसपास के इलाकों में आएंगे। कुछ हमारा ही भाई गोतिया लोग, कोई सोरेन पारिस, कोई मुंडा पारिस, कोई मरांडी पारिस, कोई बोदरा पारिस, कोई हो पारिस करके लोग होगा, और वो लोग उनका एजेंट बन करके हमें बेवकूफ बनाने का काम करेगा। याद रखिएगा, 20 साल हम लोगों को राज लेने में, 40 साल लगा राज लेने में, और इस मुख्यमंत्री का कुर्सी लेने में भी 20 साल लग गया। अब इस बार इनको इस तरीके से, पहले तो बोला कि यहां का आदिवासी लोग राज लेगा, यहां का आदिवासी लोग तो हड़िया पी के पड़ा रहेगा पेड़ के नीचे। हम लोग राज भी लिया। अब उसके बाद जब सरकार बनाए तो बोलेगा इन लोग सरकार कहां से चलाएगा, 2-4 महीना के बाद गिर जाएगा। और रोज सरकार बनने के 1 घंटे के बाद से इन लोग सरकार गिराने के पीछे पड़ गया। कभी इधर से विधायक लोगों को खींच के ले जाए, कभी उधर विधायक लोगों को घसीट के ले जाए, लेकिन आज तक वो कामयाब नहीं हुए। और ये सरकार 29 तारीख को 4 साल पूरा करेगी। 4 साल नहीं, आने वाला समय भी इसी राज्य के मूलवासी आदिवासियों की सरकार बनेगी। इन्हीं बातों के साथ सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। पुनः मेरी ओर से जोहार।